हाय गाइस, विवेक हियर. आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Vivek Pandey Academy पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ NIT COLLEGE की फ़ीस कितनी होती है, एनआईटी में एडमिशन कैसे मिलेगा आपको, और यहाँ पर हम जो टॉप फाइव एनआईटी उनके फ़ीस के फ़ीस के बीच में एनआरएफ रैंकिंग कैसा कॉलेज है उसके बीच में कंपैरिजन भी करने वाले हैं, और आपको सब कुछ फ़ीस के बारे में बताने वाला हूँ, कितनी एन आई टीज़ है इंडिया में, वो भी सब कुछ आपको एनआईटी के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं, आपको बताता हूँ कितनी एनआईटी है। There are thirty one N I Ts in India and twenty three I I Ts also. I T I I Ts India में इंजीनियरिंग के लिए फर्स्ट है और N I T second rank पर आती हैं, ये सब आपको पता है। और बी यहाँ पर बीटेक और एमटेक के लिए एडमिशन होता है। बीटेक का कोर्स चार फोर ईयर का रहता है, उसमें एट सेमेस्टर्स रहते हैं। तो आपको अभी फ़ीस बताना स्टार्ट करता हूँ। एन आई टीज़ में approximately one to one to one point seven lakh तक, एट लाख तक फीस रहती है, one point seven to one lakh तक, मतलब इसके बीच में डेढ़ लाख के आसपास ही रहती है फीस तो एक साल की। तो सबसे पहले हम बात करने हैं एन आई टी त्रिची के बारे में, जो first I I N I T आती है पूरे इंडिया में। इसका एन आर एफ रैंकिंग है टेन लाख टेन, और यहाँ पर फीस हर साल की रहती है वन पॉइंट सेवन लाख, मतलब एक लाख सत्तर हज़ार के करीब यहाँ की फ़ीस रहती है। अस्सी हज़ार तक, अस्सी हज़ार पचास हज़ार एक स, एक सेमेस्टर की फ़ीस यहाँ पर होती है। और एन आई टी राउरकेला है हमारा सेकंड नंबर पर। एन आई टीज़ के बीच में फ़ीस और एन एफ रैंकिंग और प्लेसमेंट के बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहता। Average forty to thirty lakh तक का हाईएस्ट पैकेज जाता है यहाँ पर, हर मतलब सारे एन आई टी का एवरेज लेंगे अगर आप तो। और एन आर एफ रैंकिंग भी फिफ्टी के अंदर ही है सारे एन आई टीज़ की। तो N I T N I T Rourkela की है, एन आर एफ रैंकिंग है सिक्सटीन, यहाँ पर डेढ़ लाख के आसपास आपकी फ़ीस लगेगी एक साल की। और थर्ड है हमारा एन आई टी कर्नाटका, जिसे एन आई टी सूरतकल भी कहते हैं। इसका है ट्वेंटी वन है इसका एन आर एफ रैंकिंग, और यहाँ पर डेढ़ लाख से थोड़ी कम ही आपकी फ़ीस लगती है, वन पॉइंट फोर लाख तक यहाँ पर फीस लगेगी आपकी एक साल की। और फोर्थ है हमारा एन आई टी वारंगल, ये फोर्थ नंबर का एन आई टी है इंडिया में एन आर एफ रैंकिंग के हिसाब से। तो इसका रैंकिंग है, एन आर एफ रैंकिंग है ट्वेंटी सिक्स, और यहाँ पर one point three five lakh आपकी फ़ीस लगेगी, एक लाख पैंतीस हज़ार के आसपास पूरे साल की। और एन आई टी कैलीकट है फिफ्थ नंबर पर, वन पॉइंट थ्री लाख यहाँ का फीस है और ट्वेंटी एट इसका एन आर एफ रैंकिंग है।
अब मैं आपको बताता हूँ एनआरएफ रैंकिंग किस चीज़ों पर देती है। वहाँ का प्लेसमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर, वहाँ पे कैसे स्टूडेंट पढ़ते हैं, रिसर्च वर्क वहाँ का कैसा है, प्लेसमेंट में वगैरह कैसा है, फ़ीस के हिसाब से रैंकिंग, इसी हिसाब में सब कुछ ध्यान में रखते हुए एनआरएफ रैंकिंग दिया जाता है। और ये एकदम एक्चुअल रैंकिंग होती है। एनआईटी त्रिची फ़र्स्ट है एनआईटी में, पर आईआईटीज़ और बिट्स पिलानी बहुत सारे लोग इससे पहले भी हैं, इसलिए इसको टेंथ रैंक मिला है। तो अगर आप एनआईटी से कोर्स करना चाहते हैं बीटेक का, तो आपका मोटा मोटा खर्चा एक लाख के ऊपर तो हर ही एनआईटी में जाएगा, इसलिए फोर टू सेवन लाख आपका खर्च आ जाएगा एनआईटी से इंजीनियरिंग करने में। और आईआईटी से तो ये आठ से दस लाख पर ही जाता है और दस लाख के ऊपर भी है कहीं कहीं पे, मतलब पूरे कोर्स की फ़ीस। पर अगर आप चाहें तो इस फ़ीस को कम भी करा सकते हैं, अगर आपका इनकम एक लाख से कम है या पाँच लाख से कम है, या फिर आप S C S T handicap O B C में आते हैं तो। और आपके पास अगर इतना पैसा नहीं है तो आप लोन भी ले सकते हैं, एजुकेशन लोन का प्रावधान भी है, हमारे गवर्नमेंट ने है किया है, ये सुविधा दिया है कि आप एजुकेशन लोन करके भी पढ़ाई कर सकते हैं। उसके बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाए हैं, तो आपको आईआईटी की फ़ीस, आईआईटी के वीडियो और फ़ीस कैसे कम कराते हैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे ज़रूर देखें। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे ऐसे किसी और वीडियो पर।